ओके, तो जैसे फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे सेल चल रहे हैं, फ्लिपकार्ट के बिग सेविंग डेज और अमेजोन के प्राइम डेज, वैसे ही Guidely पे भी एक सेल चल रहा है। अब Guidely क्या है? तो Guidely जो है वो एक बैंकिंग एसएससी इस टाइप के एग्जाम्स वगैरह के लिए एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म था, है सॉरी, और इसका ऐप भी है, इसकी वेबसाइट भी है, इसके यूट्यूब चैनल भी है जिस पे फ्री कंटेंट भी आते हैं, ऐप पे भी फ्री कंटेंट्स है पीडीएफ के फॉर्म में, वीडियो के फॉर्म में। लेकिन पेड कंटेंट में भी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू होती है। आपको मालूम है कि पेड कंटेंट कोई अगर प्रोवाइड करा रहा है तो वो भी कोशिश करता है कि स्टूडेंट अगर इसको ख़रीदे तो उसको कुछ वैल्यू लगे, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ें होती हैं। फ्री कंटेंट जो होता है इन सब चैनल्स का या इन सब वेबसाइट ऐप्स का, तो उसका मेन कंसर्न भी यही होता है कि वो स्टूडेंट को दिखाए कि देखो ये मेरी क्वालिटी है, तो आप पेड कंटेंट को परचेज कर लो। तो ये जो पेड कंटेंट है इस पर काफ़ी अच्छी डील है, इसके बारे में बात करेंगे। और मैंने खुद ये बिना डील के परचेज किया हुआ है, तो वो भी बात करेंगे कि वो कितने का पड़ा था और उसमें और इसमें अभी क्या डिफरेंस है। ठीक है, तो सबसे पहली बात, इस प्रोडक्ट का नाम क्या है? तो इस प्रोडक्ट का नाम है Supreme bundle PDF course. ठीक है, समझ गए। अब आते हैं इसमें क्या क्या बेनिफिट है, क्या मिलता है, क्या नहीं मिलता है। सबसे पहले इसमें आपको मिलेगा टॉपिक वाइज bundle पीडीएफ के चौदह हज़ार क्वेश्चंस, फोर्टीन थाउजेंड क्वेश्चंस। देखो ये बेसिकली ना एक प्रैक्टिस सेट टाइप का होता है, समझ रहे हो। मतलब आपको अगर आप कोई भी एस्पायरेंट हो या एस्पिरेंट हो, आपको क्वेश्चंस करने की आदत है तो आपको पता होगा कि आपको पहले या तो आपके पास बुक्स होंगी, या आप बुक खोले, पेपर लिए और क्वेश्चंस लगाने बैठ गए। या दूसरा क्या तरीका होता है कि आपको कहीं से क्वेश्चन सोर्स हो रहे हैं, या आप बस लास्ट फाइव ईयर वाली वो बुकलेट खरीद लिए, सिर्फ फोकस्ड होकर सिर्फ बैंक में जो जो आया वही सब लास्ट फाइव ईयर की तरह लगा रहे हैं, या आप बस मॉक टेस्ट से प्रैक्टिस करते हो। सबका प्रैक्टिस करने का अलग अलग तरीका होता है। ये तरीका जो है ये मुझे पसंद आया था और इसलिए मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट भी की थी और इसलिए इसके बारे में आपको बता रहा हूँ अभी। इसमें आपको डेली के बाय now पे क्लिक करोगे तो ऐसा पेज आएगा, हैव अ कूपन कोड जो है वो इनके खुद के चैनल पे मिलेगा, इनके यूट्यूब चैनल पे चले जाना, वहाँ मिल जाएगा, तो वहाँ से देख लेना। ये बता दिया बस, ऐसा पेमेंट पेज आता है। ठीक है, चलो तो इसमें जो आपको मिलेंगे वो इसमें मिलेंगे क्वेश्चंस, बस क्वेश्चंस क्वेश्चंस क्वेश्चंस। आपको इसको उठाना है, क्वेश्चंस देखने हैं, सॉल्व करने, और उससे भी अच्छी बात कि पर डे के हिसाब से भी इसमें अनलॉक होता है, तो आपको भटकना नहीं है। जैसे आप परचेज करोगे फिर ऐसा डे वन करके खुल जाएगा, फिर आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको डे वन के लिए ऐसे कुछ क्वेश्चंस मिल जाएंगे, तो आप उनको कर लोगे। तो इस तरह से क्या होता है, टारगेट प्रैक्टिस बोलते हैं इसको, कि आप टारगेटेड प्रैक्टिस करोगे तो आपका सब कुछ ओवरऑल कवर होता रहेगा। तो सबसे पहले इसमें आपको मिलेगा टॉपिक वाइज bundle PDF, मतलब टॉपिक के हिसाब से। जैसे आपको पता होगा कि आपके अलग अलग टॉपिक्स होते हैं, अगर डीआई है, अर्थमेटिक है, जो भी है, उसमें अलग अलग टॉपिक्स।
तो आपका कोई अगर कोई टॉपिक वीक है, आप उस पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना चाहते हो तो आप उस सेक्शन में जाके टॉपिक वाइज क्वेश्चंस निकाल के बैठ के लगा सकते हो। दूसरा exam wise forty thousand plus question. अब एग्जाम वाइज क्या है, देखो कुछ लोग होते हैं ना वो बस सेलेक्टिव एग्जाम की तैयारी करना पसंद करते हैं, जैसे बस आई बी पी एस की करेंगे, बस एस बी आई की करेंगे, उसमें भी बस पी ओ ग्रेड की करेंगे, या बस किसी को चाहिए अच्छा जल्दी मिल जाए कुछ भी मिल जाए तो बस वो क्लरिकल ग्रेड की करेंगे। तो उस हिसाब से आप बस एग्ज़ाम वाइज भी जाके और बस डायरेक्टली उस एग्ज़ाम के बेस पे ही जितने क्वेश्चंस आए बस वही लगा सकते हो। साथ में इसमें general awareness और computer awareness, जो कि हर एग्ज़ाम में नहीं होता है लेकिन मोस्टली में होता है, तो उसके भी बारह हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन मिल जा रहे हैं आपको इसमें। तो आपको बस general awareness या computer awareness भी पढ़ना है तो वो भी आपका इसमें कवर्ड हो जाएगा, उस सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, आप बस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहो। और सारी मेजर बैंक एग्जाम कवर हैं और इसमें वीडियो सॉल्यूशन भी डिटेल्ड मिल जाएगा। अब मैंने computer awareness और general awareness तो कभी ट्राई किया नहीं है, ठीक है, वो टॉपिक वाइज और एग्जाम वाइज ट्राई किया हुआ है, उसके तो वीडियो सॉल्यूशन है, पता नहीं अब कंप्यूटर के क्या ही होंगे, होते होंगे, इनकी वैसे ही पूरी टीम है। तो ये फोर नाइन, और यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे भी बताया हुआ है, सॉरी ज़्यादा जूम हो गया, ठीक है। S B I, R B I, I B P S, P O and clerk दोनों कवर्ड है, प्री मेंस सबका क्लियर हुआ, क्योंकि क्वेश्चंस के लेवल हर तरह के हैं इसमें, ठीक है। general awareness के पीडीएफ मिल जाएंगे। फोर नाइन्टी नाइन का ये आपको पड़ रहा है, और मैंने आपको पहले ही पेमेंट पेज भी दिखा दिया और कहाँ कूपन लगाना है वो भी दिखा दिया, कूपन कहाँ से मिलेगा वो भी बता दिया। मुझे ये पड़ा था ट्रिपल नाइन का और उसमें एक साल की वैलिडिटी थी। ये जो आपको फोर नाइन्टी नाइन का मिल रहा है इसमें एट मंथ्स की वैलिडिटी है, लेकिन एट मंथ्स की जो वैलिडिटी है वो काफ़ी है, क्योंकि अगर आप अभी जुलाई से देखो, है ना, अगस्त हो गया तो जुलाई एंड है, अगस्त से अगर आप देखो तो मार्च तक में आपके सारे एग्जाम्स कवर हो जाने, एट मंथ इसीलिए काफ़ी है, ठीक है। मार्च अप्रैल तक सब कुछ खत्म हो जाता है, फिर थोड़ा सा ब्रेक रहता है, तो तब तक के लिए आपका ये हो गया फोर नाइन्टी नाइन। उसके साथ साथ जो मैंने बताया Guidely के चैनल पे जाके उनका कूपन कोड अप्लाई कर लो, टेन परसेंट के आसपास ऑफ है, तो साढ़े चार सौ रुपये में आपके ये कवर हो गया। अब देखो ये क्या सबको लेना चाहिए, इस पे भी सिंपल सा आंसर है। प्रैक्टिस जिसको करनी है और जिसको भटकना नहीं है, जो थोड़ा आलसी है, मैं तो थोड़ा आलस की वजह से लिया क्योंकि बुक तो होते हैं या आप खुद भी ढूंढ सकते हो क्वेश्चंस, लेकिन अब मिल रहा है एक जगह, बस उस पर क्लिक करते जाओ, खुलते जाता है और लगा के फिर बंद कर दो, तो वो थोड़ा इजी भी पड़ता है। और ऐसा नहीं है कि बहुत इजी क्वेश्चंस रहते हैं या बहुत टफ रहते हैं, एकदम सही मिक्स्ड बैलेंस्ड टाइप के क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। ये मैं टॉपिक वाइज और एग्जाम वाइज मैंने ट्राई किया उसका बता रहा हूँ। general awareness और computer awareness मैंने ट्राई नहीं किया। वैसे भी ये न्यू एडिशन है मेरे हिसाब से, क्योंकि जब मैंने परचेज़ किया था पहले, बहुत पहले, तो उस टाइम ये नहीं था।
तो इतना ही रखते हैं। अगर आपको चाहिए, अगर आपको लगता है आपके लिए यूज़फुल है, टारगेट प्रैक्टिस जो मैंने बताया, टारगेट प्रैक्टिस क्या होती है, उसके लिए अगर आपको लगता है कि ये अच्छा रहेगा रिसोर्स, मेरे हिसाब से तो अच्छा रहेगा, बिल्कुल अच्छा रहेगा, तो आप इसको ज़रूर से ट्राई आउट कर सकते हो। साढ़े चार सौ रुपये सही। चलो बाय। इसकी ऐप वेबसाइट पे आने की ज़रूरत नहीं है, वेबसाइट असल में अच्छे से रिकॉर्ड हो रही थी इसलिए मैंने किया। ऐप से भी आप डायरेक्टली ले सकते हो इसको। चलो फिर बाय।